दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप csc से HDFC bank के लिए अप्लाई किए थे और आप एक बीसी एजेंट हैं और अभी आप शॉप ओपन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। csc जो है HDFC की तरफ से एक आईडी कार्ड दे रहा है जो कि आपको निकाल लेना होगा, जिससे कि आप ऑथोराइज्ड हो जाते हैं। तो चलिए इसी प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। वो सर्टिफिकेट आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, आईडी कार्ड, और आईडी कार्ड को प्रिंट करके अपने पास रख सकते हैं। तो आपको उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाके वहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा। तो लिंक है bank Mitra dot C S C cloud dot in slash I D dash card slash log in dot P H P. Okay, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे kindly input your C S C I D and PAN number to get your I D card. Okay, तो आईडी कार्ड पाने के लिए सबसे पहले आपको अपना CSC आईडी डाल देना है, फिर अपना पैन नंबर डाल देना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही कुछ इस तरीके का आईडी कार्ड आ जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और यहाँ पे क्या-क्या होता है, सबसे पहले बैंक का नाम HDFC bank लिखा होगा, फिर आपका नाम लिखा होगा, फिर आपकी CSC आईडी, फिर आपका कॉन्टैक्ट नंबर, फिर आपका कायोस्क आईडी, फिर लिंक ब्रांच आपके नियर बाई जो भी होगी वो आपकी लोकेशन, और नीचे यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें टर्म एंड कंडीशन में दी गई हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। यहाँ पे बताया गया है ID card does not initialize for any rights toward C S C S P B I D card can not be used for any claim benefit from government bank. ID card is valid till the bank allows permitted function of CSC as BC. Okay, तो ये कंडीशंस ये हैं कि आईडी कार्ड आप कहीं पे यूज नहीं कर सकते और ये तब तक वैलिड रहेगा जैसा कि बैंक अलाउ करता है, आपके नियर बाई ब्रांच जो भी अलाउ करती है उसकी परमिशन के हिसाब से ये वर्क करेगा, ऐसा कुछ रहेगा। ओके, तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपना यूज कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पर digital इंडिया का लोगो, प्रधानमंत्री जनधन योजना का लोगो, csc का लोगो ऊपर दिया गया होगा, फिर आपकी डिटेल्स जो है वो दी गई होंगी। सो, अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट करके बताइएगा, तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।